प्रोफेशनल कॉंग्रेस के राश्री अध्यक्षे प्रविन चक्रवर्ती ने इस बार इंडिया गटबंधन की सरकार बनाने का दावा किया है प्रदेश कॉंग्रेस काले राजी भवन में पत्रकारों से बाचीत करते हुए प्रविन चक्रवर्ती ने कहा कि कॉंग्रेस ने पांच महिने लोगों से विचार लेकर मैनिफेस्टों तयार किया है सबसे महत्वपूर्ण इसमें आर्थिक नियाय सामाजिक नियाय की बात है देश में कितने OBC, SC और ST हैं पता होना चाहिए 70 प्रतिशत इनकी आबादी है तो बड़े-बड़े पदों पर मात्र 10 प्रतिशत ही इनकी संख्या क्यों है केंद्र में सरकार बनने पर सबसे पहले सामाजिक अर्थिवस्था वर्ग जन्गरना करवाना है इससे पता चलेगा कि किसके पास कितनी जमीन और पैसा है भाजपा कहती है कि कॉंगरेस का गोशना पत्र मुस्लिम लिग है गोशना पत्र में किसानों की MSP की कानूनी गैरंटी कर्ज मुक्त करने आयोग युवाओं को 30 लाग सरकारी पदों पर भड़ती आधी का क्या भाजपा मुस्लिम लिग बानती है पेले मैं आपको थोड़ा बैक्राउंड दे रेता हूं यह न्याय पत्र केसे हम नहीं लेकिया इसमें है 48 पेज़स और इसके लिए हम लगबद 5 महीं ने पर्मर फाइनांस मिनिस्टर पी चिदमर्टी उस्ट चेर्मन चाथीजगर्स पॉर्मर डेपुटी चीप मिनिस्टर पियस सिंग्यों बाबा वस्ट कंवीनर और पांच महीं ने लगबग हम पुरे कमिटी के मेंबर्स पुरे देश में पुब्लिक कंसल्टेशन करके और उसके बार हम डोमें एक्सपर्स इकॉनिमिस तो ग्रूप में बात करके देश में और विदेश में और हम बार भी जाके जो अमारा पहली नौकरी पक्की का स्कीन है वो बहुत रिसर्च करके हम पांच मैने के बाद यह डॉक्यमेंट लिकाले तो यह ऐसा डॉक्यमेंट नहीं है जैसे जो आमने जो आया मन में यह 10 लोग एक सम्रे में बैठके लिख लिया नहीं इस विस प्रपेर्ड आप्ट एक्स्टेंसिव कंसुटेशंस और रिसर्च what is the main idea of the manifest the main idea of the manifesto is न्याई, न्याई मतलब, सामाजिक न्याई और आर्थिक न्याई, social justice, economic justice. This is a, it is a fact that today in India and to be fair everywhere in the world, economic inequality is growing. The gap between the rich and the poor is become very, very wide. उसके लिए क्या करना है? लेकिन उस सवाल and answer करने के पहले यह सवाल पुछना है कि inequality इतना बड़ा क्यों हुआ? क्यों हुआ? क्यों हुआ? हुआ? विकॉस जो भी अमारा जो चैने मिर्मला की तरढामिंजी और मोğiniदी जो बता रहें आपको कि GDP बढ़ रहा है. क्यों एका या सब से बढ़ा पास्टा गुज्ग मैं पूछना है कि किसके लिए बढ़ आघ इघ्ञा है? अगर we have what economists like us say jobless growth GDP बढ़ रहा है लेकिन नौकरी नहीं तो इक बड़े-बड़े positions सरकार में, corporates में और बज़ेट होता है उनमें क्यों OBC, SC, ST लोग का शेप 10% से नीचे है अगर उनका शेर आपड लवटन तो 70% why is their share in successful positions in society less than 10% why is their share of the budget of the resources of government less than 10% that is the question and that is why we say we need samajik नयक आए, social justice सब्सक्राइब कर दा इस रावल गांधी जी असेट री क्लिर ली अम जून में सरकार पनाएंगे और पहला स्टेप यह होगा की सेंसेस आप लोग इसको पास सेंसेस बोलते हो यह इसका सही टर्म है टेक्निकल तर्म है तो इससे पता चलेगा कि कितने लोग लोग है उसके पास दन है किसके पास जमीन है इसके पास नहीं है यह अमारे सिच्वेशन क्या है स्टिती यह समझने के लिए यह एस पीसी सेंसेस जरूरी है रावल जी इसको एक्स रे बोलते है एक्स रे ऑफ इंडियन सोसाइटी इसके बाद क्या होगा एक्स रे ऑफ इंडियन सोसाइटी के बाद हमें याय पत्र में लिखा है कि सामाजिक न्याय के लिए बेरी क्यों स्पेसिफिक स्टेप्स पहला रेजर्वेशन वी विल तेक अबाव फिप्टी परसंट यह से विए रावों स्टेट में हुआ रही रेजर्वेशन इसके बाद बोट सारे पॉइंट्स ने दो तीन पॉइंट्स आइलाइक करता हूं के से सामाजिक नाय हम लेखिया गवर्णमेंट कॉन्ट्राक्ट्स जब आम गवर्णमेंट कॉन्ट्राक्त देरें SC ST OBC लोग पुछ ज़्यादा देंगे जब आम लोंस के बार में बातंगे SC, SP, OBC, लोके दोज ज्यादा देंगे. So representation for OBC, SC, STs in government contracts, government jobs, in budgets, in resources will be higher. So when Rahulji says,